नमस्ते, आज हम बात करने वाले हैं बहुत important topic के ओपर जो कि है subscription अगर आप Germany में रह रहे हैं या फिर आप Germany में आने वाले हैं तो ये topic आपके बहुत काम आने वाले है Germany में जबी भी आप किसी चीज़ को subscribe करते हैं चाहे वो gym membership हो, चाहे वो किसी तरह का subscription हो तो वो automatically, after certain period of time, कुछ time के बाद में वो automatically auto subscribe हो जाएगा जब तक कि आप उसे terminate नहीं कर देते Terminate करने के लिए भी एक notice period होता है जैसे कि अगर आपने एक साल का किसी चीज़ का subscription लिया है तो जो साल खतम हो रहा है, उसे तीन महीने पहले तक आप उसको unsubscribe कर सकते हैं डिस कंटेनियो कर सकते हैं ये जो notice period होता है, वो generally तीन महीने का होता है जर्मनी में लेकिन ये vary कर सकता है ये depend करेगा आपकी contract पे तो जब भी किसी चीज़ को subscribe कर रहे हैं तो उसके contract की terms and condition को बहुत ज्यान से पढ़िए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा important है otherwise आप सही टाएं पे उसको terminate नहीं कर पाएंगे और contract की वज़े से वो आगे auto subscribe हो जाएगा फिर आप चाहे उस service को use करें अब हमें पता चल गया है कि हमें उसको terminate करना है अब जानते हैं कि हमें terminate करना कैसे है जर्मनी में कोई भी बोल के बताई गई चीज इत्ती जादा मानने नहीं है जितना आप उसको लिख के उनको दे देंगे जैसे कि अगर आपने एक termination letter लिख दिया है जो कि अगर जर्मन में हो तो best है लेकिन अगर इंग्लिश में हो तो उसमें साथ में आप उसका English translation भी add कर सकते हैं बाई using google translator बहुत easily हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी तो उसको उस form में लिखें English and German version उसपे date डालें उसपे अपना sign करें sign भी बहुत ज़्यादा जरूरी है फिर उसको अपने registered post से उनको mail कर दे by post और mail भी कर सकते हैं लेकिन by post पेजेंगे तो बहुत ज़्यादा authentic है वो उनको भेजने के बाद में उनसे आप confirmation भी मांगें कि आपने ये received तो उनसे ये भी मांगें क्योंकि ये आपके पास होना जरूरी है Thank you for watching अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइप कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए इससे मुझे motivation मिलेगा और आगे और भी ऐसी ऐसी informative वीडियो आते रहेंगी Thank you for watching Namaste